एपिसोड छेटर सेवन सिक्स रामचरित मारस मिली गावा तुलसी प्रित ये कथा सुनावा श्रीराम की बाल लिलाओं से आनंदित अयुध्या निवासी उन्हें अपने प्राणों से भी अधिक प्यार करते हैं उन्हीं दिनों महामुनी विश्वामित्र अपने आश्रम में जब तप यग और योग करते थे किन्तु मारिश तथा सुबाहु जैसे राक्षस उनकी साधना में विख्ण डालते मुनिवर के मन में ऐसा विचार आया कि इन पापी राक्षसों का संगहार केवल भगवान के हाथों ही हो सकता है अता एक दिन वर राजा दश्रत की राज सभा में पहुंचे कोसल पुर बासी नर नारि ब्रेध अरुबाल प्रान हुते प्रियलागत सब कहुं राम कृपाल बंदु सखा संगले ही बुलाई बनम्रिग्या नित खेल ही जाए पावनम्रिग मार ही जिया जानी दिन प्रतिन पही देखाव ही आनी जेम्रिग्राम बान के मारे ते तन तजित सुर लोक सिधाए अनुज सखा संग भोजन करहीं मा तुपिता अज्या अनुसर ही जहीं बिधि सुखी हो ही पुर लोगा करह क्रिपा निधि सोई संचोगा बेद पुरान सुन ही मन लाए आपको कहा ही अनुजन समझाए प्रात काल पुठी के रगुना था मा तो पिता गुरुना वही मा था आयस मागी करही पुर गाजा देख चरित हर शैमन राजा ब्यापक अकल अनीह अज निरगुन नाम नरूप भगत हेत नाना बिधि करत चरित अनुप यह सब चरित कहा मैं गाई आगी लिक था सुनहू मन लाई पिस्वा मेत्र महा मुनियानी बसही बिपिन सुभ आश्रम जानी जह जप जग जोग मुनि करही अति मारीच सुभा हुई डरही देखत जग्य निसा चरधाव ही करही उपद्र वमुनि दुख पाव ही गाधि तनय मन चिंता व्यापी हरि बिनु मरहिना निसिचर पापी तव मुनि बर्मन कीन विचारा प्रभु अवतर्यु भरन महिभारा तेहूं मिस देखों पद जाई करिबिन ती आनों दो भाई ज्यान विराग सकल गुन हैना सो प्रभु मैं देखब भरी नैना बहु विधिकरत मनोरत जात लागि नहीं बार करिमजन सरव जल गए भूप दरबार मुनि आगमन सुना जब राजार मिलन गया उले बेप्र समाजार करिदंड वत मुनी सन मानी निज आसन बैठार दिखानी चरन पखार कीनी अति पूजा मोसम आजो धन्य नहीं दूजा विविध भाति भोजन करवावा मुनि बरगे दयां हरशी अति पावा पुनि चरननी मेले सुत चारी राम देखी मुनि देह पिसारी भय मगन देखत मुक सोभा जन्चकोर पूरन ससी दोभा तब मन हरशी बचन कहराओ मुनि असक्रिपा नकीन हुकाओ केही कारण आगमन तुम्हारा कह हुँ सुकरत नलाव उबारा असुर समूह सताव ही मुही मैं जाचन आयं उप्तो ही अनुज समेत देहु रघुना था निसिचर बध मैं हुब सना था कि अंतो ही मुह पाहमन पाहर कुछ क्यों समूह दोए दोए सम्ना पाब मैं यान करहaking रख वान झाल झाल